दोस्तो काफी टाइम बाद ओपो ने अपना नया स्मार्टफोन लाँच कर दिया एंडिया के अंदर वो भी रंग बदल के ओपो का दोस्तो नया लेटेस्ट फोन आ चुका है एंडिया में ओपो के टैन जिसका बॉक्स आपको बिल्कुल डिफरेंड मिलता है पहले से तो लाँच हो चुका है एंडिया के अंदर ओपो के टैन इस वीडियो में दोस्तो इसलिक इन बॉक्सिंग करके आपको बताऊँगा आपको इसमें क्या-का फीचर्स मिलते हैं आपको ओपो के टैन खरीधना चाहिए यह पिर नहीं खरीधना चाहिए तो दोस्तो वीडियो को जानने के लिए end तक ज़र देखिएगा और दोस्तों वीडियो को एक like ज़रूर कर दीजिए बाकी box पहले से काफी ज़ादा different है black और green combination में box पर जो rate है दोस्तों वैसे वो तो काफी ज़ादा है 19,000, 19,000 का लेकिन यह आपको मिल जाएगा दोस्तों online 15,000 में बाकी दोस्तों rate जो है change होते हैं हो सकता है और सस्ता भी मिल जाए 15,000 सा और कम का तो दोस्तों left side पर जो option आ रहे है view products का इस पे click करके एक बार rate ज़रूर चेक कर लिएगा कई बार sale भी लगती रहती है online तो rate कम हो जाते हैं जरूर कर लिएगा इस पे click करके चलिए देखते हैं दोस्तों OPPO के इस नए K10 के साथ आपको box के अंदर क्या क्या मिलता है तो दोस्तों बल्कुल black color में आपको combination मिलता है box का complete सबसे पहले एक mini box दिया गया है जिस पे दोस्तों अंदर की तरफ आपको user manual मिल जाते हैं एक sim ejector tool जो की बहुत important एकसर आपने पास रखेगा दोस्तों आज मुझा बड़ी परिशानी होगा इसकी वज़े से आगे बताऊंगो दोस्तों वीडियो में यह white color में charger इसकी build quality काफी अच्छी है और दोस्तों box के अंदर आपको यह 33 watt का charger दिया गया है तो दोस्तों charger जो है fast है काफी बढ़िया आपको मिल जाता है तो box के जो contents है वो काफी अच्छे मिलते हैं वैसा तो दोस्तों box के contents अच्छे ही हैं लेकिन मुझे आज और जादा बढ़िया लग रहा है क्योंकि SIM ejector tool के आज value पता लग गई मेरे phone के दोस्तों आज battery खतम हो गई market के अंदर और उसे के साथ मेरे पास एक और दूसरा extra phone था उसमें मैंने सोचा SIM लगा लूँ लेकिन मेरे पास SIM ejector tool ली ता जिससे भी मांगा कम से कम 8-10 लोगों से help ली किसी के पास भी SIM ejector tool नहीं मिला तो आज इसकी value काफ़ जादा बढ़ गई मेरे दिल में आप SIM ejector tool अपने पास रखते हैं चाबी के चलने में या फिर कैसे comment करके ज़रूर बताइएगा या फिर back panel पे बागी दोस्तो अन्रैप कर लेते हैं OPPO के K10 को तो दोस्तो आपको कुछ इससरी किसे इसका design मिल जाता है सबसे पहले sticker हटा देते हैं तो दोस्तो design जो है आपको काफी जादा premium मिलता है इसका camera का जो module है काफी जादा आपको latest मिलता है जिस वज़े से जो है दोस्तो काफी जादा बढ़िया लगता है ये phone आपको बड़ा बड़ा लिखवा मिल जाता है 10K हालकि K10 आउनों चाहिए था लेकिन यहाँ पर 10K लिखवा मिलता है नीची की तरफ OPPO की branding है दोस्तो डिजाइन जो है आपको काफी बढ़िया quality में दिया गया है matte finish में तो दोस्तो scratches वागेर भी एकदम नहीं आएंगे finger paints वागेर भी वैसे इसके back panel पे एकदम नहीं आ रहे है तो ये चीज मुझे इसके design की काफी जादा बढ़िया लगी साइड का इसमें आपको rainbow colors के effect भी दिये गया है और इसमें shining आपको जादा देखने को मिलती है ये थोड़ा सा आपको soft finish में मिलता है नीचे से थोड़ा सा आपको matte finish में दिया गया है तो quality double combination में दोस्तो बागी cover लगा के भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसके लब दोस्तो इस phone के अंदर आपको जो display मिलती है चलिए उसको on कर लेते हैं देखते हैं कैसी quality है तो वैसे तो आपको size 6.5 inches के आसपास और इसके अंदर आपको display IPS दी गई है अब ये मुझे इसके अंदर एक कमी लगी इसके अंदर AMOLED display नहीं दी गई IPS मिलती है Full HD+, बाकी quality देख लेते हैं कैसी है क्या आपको quality down मिलती है या फिर price के हिसाब से display की quality सही दी गई है या फिर नहीं उसको अभी check कर लेते हैं बाकी दोस्तो ये animations काफी अच्छी लगती है जब OPPO के phone को आप use करते हैं तो कुछ इस तरीके से जो दोस्तो ये एक दर्वाजा खुलता है न तो phone में जो एक entry होती है वो बहुत ज़्यादा कमाल की लगती है इस वज़े से चले दोस्तो इसके display की quality में आपको दिखा देता हूँ तो ये feature आपको display के अंदर settings में जाके देखने को मिल जाएगा इसके अंदर आप इसको 60Hz पे भी यूज़ कर सकते हैं बैटरी बैक अप जादा बढ़िया चाहिए 90Hz पे दोस्तो आपको बैटरी बैक अप थोड़ा कम देखने को मिलेगा नॉर्मल बैटरी बैक अप से और दोस्तो smoothness display के अंदर काफी बढ़िया मिल जाएगी लेकिन अब display की quality कैसी है मैं आपको दिखा देता हूँ design तो दोस्तो इसके अंदर आपको पंच्छोल camera वाला मिलता है तो design काफी बढ़िया है display का और दोस्तो edges, bezels भी काफी कम दिए गए है लेकिन display के जो आपको colors मिलते हैं, brightness मिलती है वो आपको normal दिए गए है अगर हम इसके price को देखें 15,000 तो दोस्तो आपको display की quality मिलती है वो normal ही दी गई है अगर emolid display होती तो और जादा बढ़िया रहता तो यह चीज़ आपको देखने को निमलती इसके अदर emolid display तो नहीं है हाँ दोस्तो वैसे आपको दिक्कत नहीं होगी ऐसे नहीं कि colors, brightness काफी खराब है कि कोई problem हो रही है तो ऐसी चीज़ आपको देखने को निमलती बस यह price को देखा जाए तो और जादा better quality की display होती तो और जादा बढ़िया ही होता इसके लब दोस्तो इस angle से भी आप इसका design देख सकते हैं तो काफी जादा बढ़िया लग रहा है 10 के तो लिखावा है उसी के साथ साथ आपको ऊपर की तरफ super performance भी देखने को मिलता है लिखा वाया बैक पेनल पे left side पर दोस्तो sim kit रहे है उसी की ठीक नीचे volume के buttons sim kit रहे दोस्तो ऐसी दी गई है आप दो sim card और एक memory card तीनों चीज एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर आप तो ये चीज काफी कमाल किये इसके लग दोस्तो नीचे की side साब देहेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है type c port दिया गया है इसके अंदर और दोस्तो ये phone 4G ये 5G नहीं है fingerprint scanner scanner आपको मिल जाता है side में power के button के अंदर उपर से देहेंगे तो noise cancellation mic दिया गया है इसके लग दोस्तो इसके अंदर आपको जो fingerprint scanner मिलता है उसको भी test कर लेते है speed कैसी है तो जैसे मैं touch कर रहा हूँ एकदम quickly दोस्तो unlock हो जाता है तो speed काफी कमाल की मिलती है fingerprint scanner की speed को लेकर आपको कोई भी problem नहीं होगी इसके लोग दोस्तो face unlock भी आपको मिल जाता है उसकी भी speed में आपको check कर वा देता हूँ तो आप देख सकते हैं दोस्तो जैसे मैं button प्रेस कर रहा हूँ ये एकदम unlock हो जाता है तो speed आपको काफी कमाल की मिलती है face unlock की भी और दोस्तो fingerprint scanner की भी RAM और storage की बात करें तो इसके अंदर दोस्तो आपको 15000 में दी गई है 6GB RAM 128GB के internal storage 6GB RAM है 128GB internal storage जिसमें से दोस्तो 20GB के असपास पहले से ही used है तो तकरीबान आपको 108-109GB के असपास दोस्तो storage free मिलती है और RAM expansion का option इसके अंदर आपको मिल जाता है तो 6GB RAM आपको मिलती ही है इसके अंदर by default और 5GB तक और बढ़ा सकते हैं आप तो 11GB RAM हो जाएगी तो RAM तो इसके अंदर आपको काफी जादा मिल जाती है इसी साथ दोस्तो इसके अंदर आपको Android का 11 version दिया गया है वैसे 12 होता तो काफी बढ़िया रहता तो इस चीज़ आपको देखने को ने मिलती है इसके अंदर वैसे latest version होना चाहिए था क्योंकि बिल्कुल latest phone है उपो की तरफ से इसके लिए दोस्तो चले इसको restart करते है देखते हैं आपको कितना time देखने को मिलता है restart करने में और दोस्तो इसके अंदर आपको वैसे जो processor मिलता है वो मिलता है snapdragon 680 तो अगर आप एक heavy user है जैसे आपको game वगरे खेलने है तो performance आपको इसके अंदर अच्छी मिल जाएगी बाकि दोस्तो अगर आपको performance की वज़े से ही phone लेना है तो वैसे दोस्तो इससे और ज़्यादा बड़ी options भी आपको देखने को मिल जाते हैं 15,000 के budget में अगर आपको game वगरे बहुत ही ज़्यादा खेलने है तो और दूसरे smart phones भी आपको देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर आपको performance और ज़्यादा बड़ी है इस budget में क्योंकि 15,000 कम नहीं होते हैं काफी ज़्यादा price है तो दोस्तो इस budget में आपको और options भी मिल जाते हैं तो चैनल में दोस्तो आप दूसरे phones की भी वीडियो एक बार जरू देख लिएगा इसके लिए दोस्तो इसके अंदर आपको जो battery मिलती है वो मिलती है 5000 image की एक दिन का battery backup इसके अंदर आपको अराम से मिल जाएगा battery backup इसके अंदर दोस्तो आपको काफी अच्छा मिल जाएगा और दोस्तो इसके साथ आपको charger भी fast मिल जाता है box के अंदर तो आपको problem नहीं होगी, battery backup भी सही है, charging speed भी आपको अच्छी मिल जाती है इसकी साथ दोस्तो, restart होने में कुछ इतना time लगा, कुछ applications open करके देखते हैं कितना time लगता है applications open होने में तो दोस्तो, speed वैसे इसके अंदर आपको normal मिल जाती है, मैं आपसे फिर से यही कहूँगा, दोस्तो, अगर आपको budget 15,000 का है, तो आप एक बार जो है दूसरे smartphone भी जरूर चेक आउट कर लिएगा इस budget के अंदर जो आपको दूसरे मिलते हैं, तो speed इसके अंदर आपको normal मिल जाती है, वैसे normal यूसके अंदर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, game वगएरा थोड़े बहुत खेलने तो problem नहीं होगी, performance की वज़े से ही phone लेना है, तो और दूसरे भी देख लिएगा बाकि दूसरे इसके अंदर आपको जो camera दिया गया है, back side पर 50MP का है, 50 Megapixel, performance दूसरे की देख लेते हैं, कैसी आपको मिलती है, तो photos की जो quality है, colors वगएर वो तो काफी अच्छे हैं, आपको performance को लेकर camera को लेकर दिक्कत नहीं होगी, performance आपको सही मिल जाती है, तो colors वगएर अच्छा camera दिया गया है इसके अंदर, और दोस्तो अगर आपको camera की वज़े से ही phone लेना है, तो दोस्तो आपको और दूसरे options भी वैसे इस budget में मिल जाते हैं, जितना price इसका है 15,000, उसे सबसे मुझे इसका camera normal लगा, तो दोस्तो overall देखा जाए, तो कुछ चीज़े इसके normal मिलती है, इसके price point को देखते हुए, बाकि कुछ चीज़े जो काफी जादा बढ़ी हैं इसके अंदर, एक तो इसका design बहुत जादा अच्छा है, बैटरी बैकप बढ़िया मिल जाता है, इसके अंदर आपको 90 Hz का refresh rate भी दिया गया है, तो दोस्तो अगर आपको Oppo पे भरो ना है किसी और phone के साथ, तो वो चीज़ भी comment कर दियेगा, दोस्तो मैं पूरी कोशिश करूँगा, आपकी पसंद की वीडियो, comparison की जल्दी लेकर आने की, वीडियो दोस्तो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक like करके ज़रू जाईएगा, चैनल पर आप नया है, सब subscribe आपने निकर रखा, तो subscribe कर लिजे दोस्तो ताकि नए वीडियो आप तक पहुचती रहें, इसके लब दोस्तो rate जो है change होते हो सकता है, और सस्ता भी आपको मिल जाएए, sale के अंदर, तो left side पर जो दोस्तो option आ रहा है, view products का, उस पर click करके एक बार rate ज़रू चेक कर चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए, take care, bye bye